हेलो एब्रीवन वेल्कम बैक टो इंडियन सिंपल किचन इंडियन सिंपल किचन में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं आपको काले चनों से पंजाबी छोले बनाना सिखाऊंगी यह बहुत ही इंस्टेंट रेसिपी है और आप जरूर सिख चाहेंगे और इसे आप as a breakfast बना कर enjoy कर सकते हैं तो चलिए इसे बनाना सीखते हैं इसके लिए मैंने लिया है चना जिसे मैंने रात को भी गो दिया था और मैंने लिया है प्याद जिसे मैंने कट कर लिया है मैंने लिया है टमाटर, अद्रक और हरी मिर्च ली है मैंने सबसे पहले मैं गैस पे एक कूकर रखूंगी और उसमें चने को डाल दूँगी तो चनों को मैंने डाल दिया है और उसमें पानी डाल दिया है अब हमेंसे 4-5 सीटी आने तक अच्छे तरीके से पका लेंगे अब मैं इधर मसालों को पीस लूँगी मसालों में हमें प्याज, हरी मिर्च, टमाटर और अद्रक को ब्लेंड कर लेना है मैंने यहाँ दो मिडियम साइज के प्याज लिए है मैंने यहाँ पे दो तुकड़े अद्रक के लिए है पास से छे हरी मिर्च ले ली है और मैंने यहां पर दो मेडियम साइज के टमाटर को काट लिया है अच्छे तरीके से हम इसे ब्लेंड कर लेना है यह देखिए ब्लेंड कर लिया मैंने इसे मैंने इसे ज़्यादा पानी डाल कर नहीं पीसा था क्योंकि प्याज और टमाटर में अल्रेडी पानी होता है ये देखिए पैन हमारा अब गर्म हो चुका है इसमें मैंने मस्टर्ड ओल डाला है तेल हमारा गर्म हो चुका है अब मैं इसमें डालूंगी मसाले बिल्कुल लो टू मिडियम फ्लेम में से फ्राई करें मसाले बिल्कुल कच्छे नहीं रहने चाहिए टमाटर है जो पकने में थोड़ा टाइम लगाता है ये देखिए मैंने इसमें डाला है नमक अब मैं इसमें डालूंगी हल्दी पाउडर लाल मिर्च पाउडर और इसे अच्छे तरीके से मिला लूंगी टमाटर और प्याज में पानी होता है इसलिए बिल्कुल अच्छे तरीके से भून ले मसाले बिल्कुल भी कच्छे नहीं रहने चाहिए ये देखिए इसका कलर चेंज होने लगा है आप देख सकते हैं मसाला हमारा भूनने लगा है तो आप देख सकते हैं इसमें से तेल अलग हो गया है इसका मतलब मसाले हमारे अच्छे तरीके से भून चुके हैं इधर मैं कूकर को देख लूंगी हमारे चने अच्छे तरीके से गले की नहीं है ये देखिए तो मैं आपको दिखाती हूँ चने हमारे बिल्कुल अच्छे से बॉयल हो चुके है अब मैं चनों को अपने मसालों में डाल दूँगी तो डाल दिया मैंने इसे अब मैं बचेवे चनों को भी इसमें डाल दूँगी और बचेवे पानी को अपनी ग्रेवी में डाल दूँगी अलग से आपको पानी यूज नहीं करना है आपने देखा मैंने इसी पानी को इसमें यूज किया है अब मैं स्पून की मदसे से दबा दबा कर बिल्कुल गाड़ी कर लूँगी हमारी ग्रेवी बिल्कुल गाड़ी होनी चाहिए ताकि इसका टेस्ट खाने में बहुत ही लजीज हो ये देखिए हमें इसमें से इस तरीके से दबा कि कुछ चनों को मसल देना है ताकि हमारी ग्रेवी बिल्कुल गाड़ी हो जाए बहुत जादा जोर से इसे नहीं दबाए ये ऐसे ही करने से अच्छे तरीके से ठीक हो जाएगी ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ चना हमारा बिल्कुल अच्छे तरीके से रेडी हो चुका है तो अब मैं इसे सर्फ करूँगी तो घर पर ज़रूर ये ये नए तरह के पंजाबी छोले जिसे मैंने काले चनों से बनाया है मैंने इसमें प्यास को राउंड शेप में कट करके और टमाटर को और हरी मिर्च को डाल दिया है आप चाहें तो इसमें धने पत्ता भी तो आप देख सकते हैं कितने जल्दी हमारे छोले रेडी हो चुके हैं अगर आपको मेरे रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर जरूर करें